हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी sbi अकाउंट में एक से ज़्यादा डेबिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हो और आपको ये देखने को मिलता है कि more than one one active card is not permitted. Friends, पहले था कि एक से ज़्यादा कार्ड यूज़ करते थे और अप्लाई भी करते थे, ऑनलाइन हो भी जाता था, बट अभी ये शो करता है। तो इसको कैसे फिक्स करेंगे और न्यू डेबिट कार्ड कैसे अप्लाई करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपने sbi में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद ये थ्री लाइन पे जाएंगे, टॉप पे लेफ्ट साइड में, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ई सर्विसेज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एटीएम कार्ड सर्विसेज पे जाएंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आएगा आपको, नीचे आपको दिखेगा request and track debit card, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, आप पहले अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद डेबिट कार्ड पे क्लिक करेंगे और नेम ऑफ द कार्ड लिखेंगे, अपना नाम इंटर करेंगे यहाँ पे। उसके बाद नीचे आप एटीएम कार्ड सिलेक्ट करेंगे, कौन से कंपनी का आपको डेबिट कार्ड चाहिए। इनमें से कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपको ज़रूरत हो। आ, ये आपका sbi पे पास international debit card master card है। मैं इसमें से ये पे पास सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आई एक्सेप्ट पे टिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट क्लिक करते ही आपको ये शो होगा more than one active card is not permitted, एक से ज़्यादा आप कार्ड अप्लाई नहीं कर सकते, परमिट नहीं है आपको। फ्रेंड्स, ये शो करता है सबको। तो हम हमें दूसरा कार्ड चाहिए तो हम क्या करेंगे? तो फ्रेंड क्या करें, इसके लिए दूसरा ऑप्शन है, हम जाएंगे योनो sbi में, जो sbi का ऑफिशियल ऐप है योनो, उसमें हम जाएंगे। ये योनो ओपन हो, इसमें हम अपना एम पिन डाल के लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही यहाँ पर भी आपको लेफ्ट साइड में टॉप पर जाना है और थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पर सर्विस रिक्वेस्ट पे जाना है। उसमें जाने के बाद आप नीचे देखेंगे यहाँ साइड में एटीएम कार्ड लिखा है, एटीएम कार्ड पे क्लिक करेंगे आप। उसके बाद यहाँ पर अपना प्रोफाइल पासवर्ड डालेंगे, अपना sbi का प्रोफाइल पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद रिक्वेस्ट न्यू रिप्लेसमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पर अपना कार्ड सेलेक्ट करेंगे और ये कार्ड का नाम पहले एंटर कर लेते हैं। कार्ड का नाम एंटर कर लेते हैं। कार्ड का नाम एंटर करने के बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कार्ड। तो हम कोई भी कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं इसमें से। तो मैं रुपे ग्लोबल कर लेता हूँ। इसके बाद एड्रेस सेलेक्ट करेंगे और ये आई एक्सेप्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम ओटीपी आएगा, ओटीपी एंटर करेंगे। तो कहाँ रह गया ओटीपी, आ जा ओटीपी, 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 ओटीपी। ये मेरा ओटीपी आ गया है। ओटीपी एंटर करेंगे यहाँ पे। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे।
ये देखिए, we will processing your card request with reference number. ये आपका कार्ड रिक्वेस्ट हो गया है, आपको पंद्रह दिन में डेबिट कार्ड आपके एड्रेस पे आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, sbi के वेबसाइट से नहीं हो रहा था लेकिन योनो से हो गया। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन चला जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.